तेज प्रताप यादव के बयानों और हरकतों की वजह से लालू परिवार इस वक्त स्थानीय मीडिया के साथ साथ राष्ट्रीय मीडिया की सुर्खियों में है। इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है, लालू प्रसाद यादव की तबीयत खराब हो गई है, सीने में दर्द की शिकायत है और उनको delhi aiims में भर्ती कराया गया है। हालांकि अभी साफ नहीं हो पाया है कि वो delhi aiims रूटीन चेकअप कराने के लिए गए हैं या फिर उनकी स्थिति गंभीर है। आपको बता दें कि लगातार लालू यादव के स्वास्थ्य में गिरावट देखने को मिल रहा है। रिम्स अस्पताल से भी उनको दिल्ली एम्स भर्ती किया गया था क्योंकि उस वक्त उनकी स्थिति खराब हो गई थी और रिम्स के डॉक्टरों ने कहा था कि लालू प्रसाद यादव को दिल्ली एम्स भेजना होगा। उनके फेफड़े में संक्रमण की शिकायत थी, साथ साथ किडनी में दिक्कतें थी। और इसी बीच एक बड़ी खबर कि फिर से लालू प्रसाद यादव की तबीयत बिगड़ी है, सीने में दर्द की शिकायत है, दिल्ली एम्स में भर्ती किया गया है। लेकिन इससे जुड़ा अपडेट जब आएगा, डॉक्टर क्या कुछ कहते हैं, क्या वो रूटीन चेकअप के लिए गए हैं या फिर वाकई में उनकी स्थिति गंभीर हो गई। बता दें कि जब लालू प्रसाद यादव का स्वास्थ्य थोड़ा ठीक हुआ और वो पॉलिटिकली एक्टिव हुए, तब rjd समर्थक को इस बात की चिंता थी क्या लालू यादव उसी प्रखरता के साथ उसी अंदाज में अपनी बात को रख पाएंगे। लेकिन जब लालू प्रसाद यादव एक्टिव हुए तो भले ही उनकी आवाज में वो दम नहीं था, लेकिन जो बात वो कह रहे थे बिल्कुल सटीक बात कह रहे थे और लगातार जातीय जनगणना के मसले पर सोशल मीडिया के जरिए, मीडिया में अपने बयानों के जरिए काफी सधे हुए अंदाज में सत्ता पक्ष के नेताओं पर सवाल खड़े कर रहे थे और बीजेपी में कहीं ना कहीं बेचैनी भी देखने को मिली। और सुशील मोदी ने स्पष्ट कर दिया था कि लालू प्रसाद यादव को स्वास्थ्य कारणों से जमानत मिली है, लेकिन अब वो सियासत कर रहे हैं, सीबीआई को इस पर संज्ञान लेना चाहिए। लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर है, लालू यादव की तबीयत खराब हो गई है, दिल्ली एम्स में भर्ती हैं। कहा जाता है तेज प्रताप यादव के बयान से लालू प्रसाद यादव काफी आहत हैं, क्योंकि वो अपने सामने देख रहे हैं कि जो साम्राज्य उन्होंने साल में बनाया वो तेज प्रताप उसे ढाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि तेजस्वी यादव ने कहीं ना कहीं उनकी विरासत को संभाला है, लेकिन तेज प्रताप अपने बयानों और हरकतों के वजह से rjd को नुकसान पहुंचा रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले ही दिन तेज प्रताप यादव लालू प्रसाद यादव से मिलने पहुंचे थे अपनी शर्तों के साथ, और उनका शर्त यह था कि जगदानंद सिंह को rjd के प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाया जाए। लेकिन लालू यादव ये जोखिम नहीं उठा सकते, क्योंकि एक बार रघुवंश प्रसाद सिंह को लेकर भी तेज प्रताप यादव ने काफी घटिया बयान दिया था और उसके बाद आपको पता होगा मीडिया में किस तरीके से rjd की जो किरकिरी हुई थी, rjd को फजीहत झेलनी पड़ी थी और कहा गया कि rjd में सवर्ण नेताओं की इज्जत नहीं है, वरिष्ठ नेताओं की इज्जत नहीं है। इसलिए लालू प्रसाद यादव तेज प्रताप यादव के बयानों से काफी आहत हैं और कहीं ना कहीं अब जो पानी है वो सिर के ऊपर चला गया है। इसी बीच जो है लालू प्रसाद यादव की तबीयत खराब हुई है, दिल्ली एम्स में भर्ती हैं और अब हो सकता है कि तेज प्रताप यादव अपने हरकतों से बाज आ जाएं, क्योंकि अब rjd समर्थक ही कहीं ना कहीं तेज प्रताप यादव पर हमलावर हो जाएंगे। एक विरोध का स्वर खड़ा होगा कि उनकी वजह से लालू प्रसाद यादव आहत हुए और इस वक्त दिल्ली एम्स में भर्ती हैं। जैसे ही उनके स्वास्थ्य से जुड़ा कोई अपडेट आएगा हम आपको उसे तलाह करेंगे। आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।